नमस्कार दोस्तों, welcome to our channel Omilights once again. आज हम चर्चा करने वाले हैं आकर्षण के सिद्धांत के बारे में, यानी कि law of attraction के बारे में। आपने शायद सिद्धांत के बारे में सुना होगा, लेकिन आज हम इसे गहराई से समझने की कोशिश करेंगे। आकर्षण का सिद्धांत कैसे काम करता है, इसे अपने जीवन में आप कैसे लागू कर सकते हैं और उसके लाभ क्या होते हैं, इन सभी सवालों के जवाब हम इस वीडियो में देंगे। तो आइए चलिए सुनते हैं इस वीडियो में इस इन्फॉर्मेशन के बारे में, लेकिन इसके लिए आप इस वीडियो को प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखिएगा। आकर्षण का सिद्धांत यानी कि law of attraction मानता है कि हमारे विचार और हमारे भावनाएं यानी हमारी थॉट्स और फीलिंग्स हमारे जीवन की जो भी घटनाएँ होती हैं उनको प्रभावित करती हैं। सरल शब्दों में अगर हम बात करें तो हम जो भी सोचते हैं और जैसा ही हम महसूस करते हैं वही हमारी रियलिटी बन जाती है। आज नहीं तो कुछ समय बाद, लेकिन जो भी आप सोचते हैं, जो भी आप यूनिवर्स को भेजते हैं, वो आपके पास वापस आता है। ये कैसे होता है तो इसके बारे में चलिए थोड़ा और गहराई से समझते हैं। सबसे पहले हमें समझना होगा कि हमारी सोच की शक्ति कितनी महत्वपूर्ण है। उदाहरण के लिए, जब हम किसी चीज़ के बारे में पॉजिटिव सोचते हैं तो हमारे मन में पॉजिटिव एनर्जी रिलीज़ होती है। ये पॉजिटिव एनर्जी हमारे जीवन में भी पॉजिटिव घटनाओं को आकर्षित करती हैं। क्या आप कभी सोचते हैं कि जब आप खुश होते हैं तो सब कुछ अच्छा क्यों लगता है? ये आपकी पॉजिटिव सोच का परिणाम होता है। तो हम जैसा सोचेंगे, जैसा फील करेंगे, वैसा ही हमारे साथ होने लगता है। ये एक फैक्ट है जिसको कई लोग नहीं समझते हैं। आइए इसको एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए कि आप एक नौकरी की तलाश में हैं। अगर आप ये सोचते हैं कि मुझे कभी भी अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी तो आप नकारात्मक ऊर्जा भेज रहे हैं। इसके विपरीत अगर हम सोचते हैं कि मुझे एक अच्छी नौकरी मिल सकती है तो आप सकारात्मक ऊर्जा भेज रहे हैं। यानी कि आप अगर अपने बारे में पॉजिटिव सोच रहे हैं तो आपको पॉजिटिव एनर्जी यूनिवर्स को आप भेज रहे हैं और आपके साथ अच्छा होगा। लेकिन अगर आप ये सोचने लग जाए कि मुझे एक अच्छी नौकरी ज़रूर मिलेगी तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप ये सोचने लग जाए कि मुझे अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी तो हो सकता है आपको नौकरी नहीं मिले। इस सकारात्मक सोच के साथ आप नौकरी खोजने के अपने प्रयासों में अधिक उत्साह और आत्मविश्वास से भरे रहेंगे, जिससे आपको सफलता मिलने की संभावना बढ़ जाती है। तो इस एग्जाम्पल से पता लगता है कि हम जैसी पॉजिटिव सोच रखते हैं वैसा ही हम फील करते हैं और वैसा ही यूनिवर्स हमें रिटर्न करती है।
अब आकर्षण का सिद्धांत कहता है कि समान सामान को आकर्षित करता है। जैसे हमने साइंस से पढ़ा है, like poles repel each other, unlike poles attract each other. लेकिन law of attraction कहता है जो सेम सेम होते हैं वो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। इसका मतलब यह है कि यदि हम खुशी, प्यार और सफलता की ऊर्जा भेजते हैं तो हमें वैसी ही चीज़ें प्राप्त होती हैं। ठीक वैसे ही जैसे एक चुंबक लोहे को आकर्षित करता है। हमारी पॉजिटिव सोच और भावनाएं भी हमारे जीवन में सकारात्मक चीज़ों को आकर्षित करती हैं। लेकिन अगर हम नेगेटिव सोचेंगे, बुरा सोचेंगे, उदास रहेंगे तो हमें वही रिटर्न में मिलेगा, क्योंकि हम वैसे ही नेगेटिव ऊर्जा भेज रहे हैं। चलिए इसे और थोड़ा विस्तार से समझते हैं। हमारे शरीर और मन से निकलने वाली ऊर्जा की तरंगें हमारे चारों ओर के वातावरण को प्रभावित करती हैं, यानी कि हमारी जो फ्रीक्वेंसीज होती हैं। जब हम सकारात्मक सोचते हैं तो हम उच्च फ्रीक्वेंसी की ऊर्जा भेजते हैं जो सकारात्मक घटनाओं को आकर्षित करती हैं। इसके विपरीत अगर हम नकारात्मक सोचते हैं तो जो हमारी फ्रीक्वेंसी होती है वो लो हो जाती है और हम नेगेटिव ऊर्जा भेजते हैं, जिससे कि नकारात्मक घटनाओं को हम जल्दी आकर्षित करते हैं। चलिए इसको समझने के लिए हम बात करते हैं Visualization की। जब हम अपने मन में ये चित्र बनाते हैं कि हम क्या पाना चाहते हैं तो हमें उस चीज़ को प्राप्त करने में मदद मिलती है। इसे आप अपनी मनचाही चीज़ की कल्पना करने के रूप में समझ सकते हैं। जब हम मानसिक रूप से इसे देखते हैं तो हम अधिक ध्यान और ऊर्जा उस चीज़ पर केंद्रित कर सकते हैं। अब एक छोटा सा विजुअलाइजेशन एक्सरसाइज शुरू करते हैं। आप आराम से बैठ जाएं, अपनी आंखें बंद करें, गहरी सांस लें। अब आप कल्पना करें कि आप जिस चीज़ को पाना चाहते हैं वह आपके सामने है। उसे देखिए, उसको महसूस कीजिए और सोचिए कि वह आपका हो चुका है। आपको कैसा लग रहा है? अब आप धीरे धीरे अपनी आंखें खोलें। ये एक्सरसाइज आप रोज़ कर सकते हैं। इससे आपका मन और शरीर उस चीज़ को प्राप्त करने के लिए तैयार हो जाएगा जो आप चाहते हैं। तो आप जो कुछ भी चाहते हैं अभी से विजुअलाइज़ करना शुरू कर दें और सोचें कि जब वो चीज़ आपको रियलिटी में मिलेगी आपको क्या खुशी महसूस होगी, वैसे ही खुशी आप आज के समय में फील करिए। अब इसका नेक्स्ट पॉइंट आता है ग्रैटिट्यूड। ग्रैटिट्यूड व्यक्त करना भी law of attraction का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। जब हम जो कुछ हमारे पास है उसकी सराहना करते हैं और उसके लिए आभारी होते हैं तो हम और अधिक अच्छी चीज़ों को आकर्षित करते हैं। आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में छोटी-छोटी चीज़ों के लिए आभार व्यक्त करना शुरू कर दीजिए। आप आभार की एक सूची बना सकते हैं। ये आभार कुछ भी हो सकता है, जैसे कि आप एक डायरी लें और उसमें उन चीज़ों की सूची बनाएं जिनके आप आभारी हैं। ये छोटी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि आज का सुंदर मौसम, आप कह सकते हैं thank you universe for this beautiful weather, जो भी आपकी लैंग्वेज होती है। आपके पास खाने का अच्छा खाना है, आपके पास हवा है सांस लेने के लिए, आपके पास पानी है पीने के लिए, ये आपके परिवार का आपके साथ है, आपकी फैमिली हेल्दी है, आपके पास आज का दिन है। सबसे बड़ी बात तो ये है आप जीवित उठे हैं आज सुबह, आपकी साँसें चल रही हैं। आप जिन भी पॉइंट्स को ग्रैटिट्यूड देना चाहें कर सकते हैं। आप चाहें तो नॉन लिविंग थिंग्स को भी आप ग्रैटिट्यूड दें, लेकिन कम से कम सुबह उठते ही आपको कम से कम दस चीज़ों को, कोई भी रैंडमली चीज़ों को ग्रैटिट्यूड करना है। हर दिन आप इस सूची में कुछ नया जोड़ सकते हैं और आप महसूस करें कि आपके पास कितनी अच्छी चीज़ें हैं। तो जो लोग पहले सोचते थे कि हमारे पास कुछ नहीं है, तो जब ये, ये प्रैक्टिस फॉलो करेंगे तो उनको फील होगा कि उनके पास कई ऐसी चीज़ें हैं जिनको वो पहले इग्नोर करते थे। सिर्फ सोचने से कुछ नहीं होता है, हमें अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए उचित कदम उठाने पड़ते हैं। यदि हम सिर्फ सोचते रहेंगे और कुछ नहीं करेंगे तो हमें कुछ भी नहीं मिलेगा। आकर्षण का सिद्धांत ये नहीं कहता है कि आप बस सोचते रहें और चीज़ें खुद ब खुद हो जाएंगी। हमें अपनी सोच को कर्म में बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि एक्शन करना बहुत ज़रूरी है। फीलिंग्स, थॉट, बिलीफ और ये तो ज़रूरी हैं ही, लेकिन इसके पूरा करने के लिए, अपना गोल मैनिफेस्ट करने के लिए आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट का ध्यान रखना है, एक्शन। जैसे कि आप ये कह सकते हैं आपको कोई एक नौकरी है जो आपको चाहिए, लेकिन ये नौकरी आपको नहीं मिली है, बट आप विजुलाइज़ कर सकते हैं कि आप बहुत हैप्पी है, आपको अपनी ड्रीम जॉब मिल चुकी है, आप मंथली वन लाख या जितना आप चाहते हैं वो कमा रहे हैं। साथ में आप एक्शन भी लिखिए कि आपने इसके लिए क्या करना है, यानी कि मैं डेली जॉब सर्च कर रहा हूँ, कोई स्किल्स में मास्टर हो रहा हूँ। इस तरह से आपको एक्शंस भी ऐड करने हैं। आइए इसको एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए कि आप एक लेखक बनना चाहते हैं। आप रोज़ सोचते हैं कि मुझे एक बेहतरीन लेखक बनना है, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप इस सोच को कर्म में नहीं बदलते, जैसे कि लिखने का अभ्यास करना, अपनी रचनाओं को सुधारना और उन्हें पब्लिश करना, तो आप अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। सोच और कर्म का ये संयोजन ही आपको सफलता दिलाएगा। हमारी भावनाएं भी महत्वपूर्ण हैं। जब हम सकारात्मक भावनाएं रखते हैं तो हमें सकारात्मक ऊर्जा यूनिवर्स को भेजते हैं। ये ऊर्जा हमें अच्छी चीज़ों की ओर आकर्षित करती है। इसलिए अपने मन की भावनाओं को पहचानना और उन्हें सकारात्मक बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। चलिए इसे थोड़ा विस्तार से समझते हैं। अपनी भावनाओं का प्रबंधन करने के लिए हमें सबसे पहले उन्हें पहचानना होगा। जब आप उदास हैं, क्रोधित हैं या निराश महसूस करते हैं तो थोड़ा रुकें और सोचें कि ऐसा क्यों हो रहा है। अपनी भावनाओं को समझें और उन्हें सकारात्मक दिशा में बदलने की कोशिश करें। उदाहरण के लिए, अगर आप किसी कारण से निराश हैं तो किसी अच्छे दोस्त से बात करें या किसी ऐसे काम में समय बिताएं जो आपको खुशी देता हो। अब आइए जानते हैं कि आकर्षण के सिद्धांत को अपने जीवन में कैसे लागू करें। तो सबसे पहला है, हर दिन अपने आप से सकारात्मक बातें करनी है। अपने लक्ष्यों की स्पष्ट तस्वीर बनानी है। रोज़ कुछ ना कुछ अच्छा ढूंढें जिसके लिए आप आभारी हो सकते हैं। अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए कदम उठाएं। एक्शंस लेना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ बैठे बैठे डे ड्रीमिंग कहलाई जाएगी अगर आप कुछ एक्शन नहीं लेंगे तो। खुद को खुश रखें और एनकरेज करते रहें, उत्साहित रखने की कोशिश करें। चलो कुछ सकारात्मक सोच के अभ्यास करते हैं। आप अपने आप से कहें, मैं काबिल हूँ, मैं खुश हूँ, मेरे पास सब कुछ है जो मुझे चाहिए। हर दिन सुबह उठते ही इन वाक्यों को दोहराएं। इससे आपका दिन बेहतर शुरू होगा और आप सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर रहेंगे। आकर्षण का सिद्धांत सिर्फ एक आध्यात्मिक या दार्शनिक अवधारणा नहीं है, इसके पीछे वैज्ञानिक प्रमाण भी है। कई अध्ययन बताते हैं कि सकारात्मक सोच और भावनाओं का हमारे मस्तिष्क और शरीर पर पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है। इससे हमारा आत्मविश्वास बढ़ता है, हमारा मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा होता है और हमारी कार्यक्षमता बढ़ती है। चलिए कुछ उदाहरणों और कहानियों के माध्यम से इसे समझते हैं। आपने ओपरा विनफ्रे का नाम तो सुना होगा, जो एक मशहूर टीवी होस्ट और उद्यमी हैं। उन्होंने भी आकर्षण के सिद्धांत का उपयोग किया है। उन्होंने हमेशा सकारात्मक सोचा और अपने सपनों को वास्तविकता में बदलने के लिए कड़ी मेहनत की। उनकी सफलता इस सिद्धांत की ताकत का प्रमाण है। फिर जिम कैरी, वो एक बहुत ही प्रसिद्ध अभिनेता रहे हैं। उन्होंने भी सिद्धांत का यही जो है law of attraction उसका उपयोग किया है। उन्होंने खुद को एक दिन बड़ा अभिनेता बनने की कल्पना की और इसके लिए मेहनत की। उन्होंने एक चेक लिखा जिसमें उन्होंने अपने भविष्य की कमाई लिखी थी और उसे अपने पास रखा। कुछ सालों बाद उनकी कमाई वाकई उतनी ही होगी जितनी उन्होंने लिखी थी। इसके अलावा बॉलीवुड में बहुत से सेलिब्रिटीज़ हैं, शाहरुख खान, आलिया भट्ट और बहुत से हीरो हीरोइंस हैं जिन्होंने कभी ना कभी अपनी लाइफ में law of attraction का इस्तेमाल किया है और अपने गोल्स मैनिफेस्ट किए हैं। आकर्षण का सिद्धांत केवल बड़े सपनों के लिए ही नहीं, आप इसे अपने दैनिक जीवन में भी लागू कर सकते हैं। आप सुबह उठते ही अपने दिन की शुरुआत पॉजिटिव विचारों के साथ करें। एक दिनचर्या बनाएं जिसमें ध्यान, व्यायाम और आभार व्यक्त करना शामिल हो। इससे आपका दिन पॉजिटिव ऊर्जा से भरपूर रहेगा। कार्यस्थल पर अगर आप जॉब करते हैं तो अपने सहयोगियों के साथ पॉजिटिव बातचीत करें और किसी भी चुनौतियों का सामना सकारात्मक दृष्टिकोण से करें।
अपनी सफलता की कल्पना करें और उस पर काम करें। अपने व्यक्तिगत जीवन में भी अपने रिश्तों में पॉजिटिव एनर्जी लाएं, अपने परिवार और दोस्तों के साथ अच्छा समय बिताएं और उनके प्रति आभार व्यक्त करें। आकर्षण के सिद्धांत का उपयोग करते समय कुछ चुनौतियां आपको आ सकती हैं। चलिए इनके बारे में जानते हैं, उनके समाधान भी ढूंढते हैं। कई बार हमारे मन में नेगेटिव विचार आते हैं, ये सामान्य है। ऐसे समय में हमें विचारों को पहचानना और उन्हें पॉजिटिव दिशा में बदलना सीखना होगा। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है नेगेटिव सोच। आपको हर नकारात्मक विचार के लिए एक सकारात्मक विचार ढूंढना होगा और उसको दोहराना होगा। उदाहरण के लिए, अगर आपके माइंड में आ रहा है मैं असफल हो जाऊंगा, तो उसके बदले आप बोले मैं सफल हो सकता हूँ। दूसरा चैलेंज है धैर्य की कमी। कभी-कभी हमें अपने लक्ष्यों को पाने में समय लग सकता है और हम अधैर्य हो सकते हैं। तो आपको धैर्य रखना है और अपने छोटे-छोटे लक्ष्यों को मनाना सीखना है। इससे आपको मोटिवेशन मिलेगी और आप अपने बड़े लक्ष्यों की ओर बढ़ते जाएंगे। फिर एक और चैलेंज होता है एक्शन की कमी। सिर्फ सोचने से कुछ नहीं होगा, हमें कर्म भी करना होगा। अपने लक्ष्यों को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटें और उन पर काम करना शुरू करें। नियमित रूप से अपनी प्रगति की समीक्षा करें और आवश्यकता अनुसार अपने प्रयासों को समायोजित करें। चलो कुछ और सफलता की कहानियाँ सुनते हैं जिन्होंने आकर्षण के सिद्धांत का उपयोग किया और सफल हुए। जॉन असरफ। जॉन असरफ एक बहुत ही सफल सक्सेसफुल उद्यमी बिजनेसमैन हैं और वो लेखक भी हैं। उन्होंने आकर्षण का सिद्धांत का उपयोग किया। उन्होंने एक विजन बोर्ड बनाया जिसमें उन्होंने अपने सपनों के घर की तस्वीर लगाई। कुछ सालों बाद उन्होंने वैसा ही घर खरीदा जैसा उन्होंने अपने विजन बोर्ड पर देखा था। फिर सारा ब्लैकली स्पैनिक्स के संस्थापक हैं। उन्होंने भी इस सिद्धांत का उपयोग किया। उन्होंने हमेशा खुद को एक सफल उद्यमी के रूप में देखा और अपने सपने को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत की। आज उनकी कंपनी अरबों डॉलर की है। चलो अब आपके सवालों के जवाब देते हैं। अब आपका पहला सवाल हो सकता है कि क्या आकर्षण का सिद्धांत वाकई काम करता है? तो हाँ, आकर्षण का सिद्धांत वाकई काम करता है, लेकिन उसके लिए हमें सकारात्मक सोच, कर्म और धैर्य की ज़रूरत होती है। अगर आपके अंदर धैर्य नहीं है, कर्म करने की इच्छा नहीं है, तो ये पूरा नहीं होता है। कई लोगों ने इस सिद्धांत का उपयोग करके अपने जीवन में बड़े बदलाव लाए हैं। क्या आप भी करने के लिए तैयार हैं? अगर आप ये सब करेंगे तो हाँ जी, आपके लिए भी काम करेगा। फिर अगला क्वेश्चन आता है कि क्या मैं अपनी सभी इच्छाएं पूरी कर सकता हूँ? तो जी, आकर्षण का सिद्धांत हमें ये सिखाता है कि हम अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए सकारात्मक सोच और कर्म का उपयोग करें। हालांकि हमें ये भी समझना होगा कि सभी इच्छाएं पूरी नहीं हो सकती हैं, लेकिन हमें अपने लक्ष्यों की दिशा में काम करके बेहतर परिणाम हम पा सकते हैं। तो दोस्तों, ये था आकर्षण के सिद्धांत के बारे में हमारा आज का सेशन। हमें उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और आप इसे अपने जीवन में लागू करने की कोशिश करेंगे। आप याद रखें, आप जो सोचते हैं वही बनते हैं। Thanks for watching.